Hello students, today we are going to start new topic electric dipole. बच्चों आज हम electric dipole के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर electric field intensity dipole के ऊपर हम निकालेंगे, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक है electric dipole. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, आपको इसको कॉपी में नोट डाउन भी करना है। तो electric dipole क्या होता है बच्चों, तो पहले हम जान लेते हैं what is dipole, ठीक है। तो what is electric dipole? तो जब हम माइनस क्यू एक चार्ज लिया हमने इक्वल, ठीक है, एक प्लस क्यू लिया, इक्वल और अपोजिट चार्जेस किस डिस्टेंस पे रख दिए, टू एल डिस्टेंस पे रख दिए बच्चों हमने। When we placed two equal and opposite charge is placed at a distance of two L is known as electric dipole. जब हम इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस एक डिस्टेंस टू एल डिस्टेंस पे रख देते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम, electric dipole. बच्चों हमने डिस्टेंस टू एल क्यों ली है, ये डिस्टेंस हमने टू एल इसलिए ली है क्योंकि जब हम electric field intensity निकाल लेंगे तो अगर हमें इसका हाफ करना पड़ेगा तो वो ईजी रहेगा। अगर हम क्या कर देंगे, हाफ करेंगे तो एल हो जाएगा। अगर मैं इसको एल डिस्टेंस ले लेती तो अगर मुझे इसका हाफ करना पड़ता तो एल बाई टू लेना पड़ता इसका हाफ। एल अगर डिस्टेंस होती तो इसका हाफ कितना हो जाएगा, एल बाई टू, तो वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता। तो हमने इसकी डिस्टेंस कितनी ले ली, टू एल ले ली, ठीक है। तो electric dipole ये हो गया हमारा। इसके बाद electric dipole क्या होता है बच्चों, when two equal and opposite charge is placed at a distance of two L. जब हम इक्वल और अपोजिट चार्जेस को एक टू एल डिस्टेंस पर प्लेस कर देते हैं तो वही क्या है हमारा electric dipole है। तो बच्चों एक बार एक टर्म और पढ़ते हैं हम, electric dipole मोमेंट, ठीक है। तो electric dipole मोमेंट ये क्या होता है बच्चों, electric dipole मोमेंट को हम पी से शो करते हैं, ठीक है, पी, और ये क्या होता है, charge into two L, Q into two L, ठीक है। तो electric dipole मोमेंट क्या है बच्चों, पी से शो करते हैं हम, क्यू इंटू टू एल, यानी क्यू की मल्टीप्लाई टू एल के साथ कर दी डिस्टेंस के साथ। इसकी यूनिट क्या होगी बच्चों, चार्ज की यूनिट क्या होती है, कुलॉम, और इसकी लेंथ की यूनिट होती है मीटर, तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, कुलॉम मीटर। तो electric dipole मोमेंट की यूनिट क्या हो सकती है, कुलॉम मीटर। ये भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। इसकी डायरेक्शन क्या होती है बच्चों, इसकी डायरेक्शन होती है minus Q to plus Q. तो डायरेक्शन क्या होती है electric dipole की, minus Q to plus Q इसकी डायरेक्शन होती है, ठीक है बच्चों। तो electric dipole आपको समझ में आ गया होगा। electric dipole क्या होता है, इक्वल और अपोजिट चार्जेस को हम जब हम प्लेस करते हैं at a distance of two L, तो वो क्या होता है हमारा electric dipole. और इसकी डायरेक्शन क्या होती है, minus Q to plus Q, और इसकी यूनिट क्या है electric dipole मोमेंट की, क्यू इंटू टू एल की यूनिट क्या हो गई, कुलॉम्ब मीटर। बच्चों इसका एक डेरिवेशन है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो हम पहले डेरिवेशन कर लेते हैं। electric field intensity निकालनी, तो ये डाइपोल है, तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में क्या कराया था, हमने electric field intensity निकाली थी, है ना। पहले तो electric field intensity को पढ़ा था, फिर यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग के ऊपर उसको निकाला था electric field intensity को, है ना। एक लाइन चार्ज पे भी निकालता, पॉइंट चार्जेस की वजह से, है ना। तो उसके अलावा अब हम निकाल लेंगे electric field intensity at the axis of dipole. इस एक्सिस पर जो ये डाइपोल है इसकी एक्सिस पर भी हमें electric field intensity बताओ, ठीक है। तो अब हम करते हैं डेरिवेशन अपना electric field intensity ठीक है बच्चों, intensity at the axis of, at the axis of dipole. तो electric field intensity निकालनी है हमें कहाँ पर, at the axis of dipole की एक्सिस पर निकालनी है। इसी को बच्चों हम बोलते हैं एक्सियल पॉइंट भी, अगर एक्सियल पॉइंट बोले वो, या एंड ऑन पोजीशन भी, ठीक है। तो यही हो गया। तो अब हम क्या करेंगे बच्चों, electric field intensity निकाल लेंगे at the axis of dipole, dipole की एक्सिस पर, ठीक है। तो हम कैसे निकाल लेंगे बच्चों electric field intensity, जैसे हमारे पास ये है, ये हमने एक डाइपोल लिया माइनस क्यू चार्ज, ये एक डाइपोल हो गया हमारे पास बच्चों प्लस क्यू चार्ज का, ठीक है। इन दोनों के बीच की, ध्यान से समझना बच्चों, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, टू एल, ठीक है। इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई हमारी, टू एल। तो हमें एक्सिस पर निकालना है, तो बच्चों एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस होगी, ये वाई एक्सिस होगी, तो इसकी एक्सिस तो बच्चों यही होगी। यहाँ पर ले लेते हैं हम कोई एक पॉइंट पी, है ना, कोई भी पॉइंट ले लिया हमने एम या पी, हम इधर भी ले सकते हैं बच्चों, चाहे इधर ले लो चाहे इधर ले लो, एक ही बात है। और इस डिस्टेंस को मान लेते हैं बच्चों हम एल आर, ठीक है। और ये हो गई हमारी कितनी, टू एल डिस्टेंस हो गई। इस पॉइंट को चाहे आप इधर रख लो चाहे इधर रख लो, और जब जहाँ पर भी हम निकालते हैं electric field intensity, वहाँ पर एक पॉजिटिव टेस्ट चार्ज मानते हैं क्यू नॉट, जो पॉजिटिव होता है ना, पॉजिटिव टेस्ट चार्ज हो गया हमारा। तो बच्चों ये क्या हो गया, हमने इसका बना लिया। तो ये क्या है हमारा, एक डाइपोल है, डिस्टेंस टू एल है, तो हमें इस फील्ड पर निकालनी है, यानी एक्सेल इस पॉइंट पर निकालनी है, एक्सियल लाइन पर निकालनी है ना। तो इसकी एक्सिस कौन सी होगी बच्चों, ये वाली इसकी एक्सिस होगी, है ना। तो इसी की एक्सिस पर निकालना है डाइपोल की, तो ये वाली इसकी एक्सिस है डाइपोल की, तो हमने इधर निकाल लिया। इधर एक हमने कोई पॉइंट मान लिया एम, इस पॉइंट पर निकालना है, तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, ये पॉजिटिव टेस्ट चार्ज हो गया। बच्चों ध्यान से समझना, अगर मैं इस पॉइंट पे निकालूँ electric field intensity at minus Q charge, ठीक है, तो मैं electric field intensity इस पे निकालना चाहती हूँ माइनस क्यू पर, है ना। तो क्या होता है electric field intensity का फॉर्मूला क्या निकाला था हमने, one upon four pi epsilon naught Q upon R square, है ना, ये होता है formula, one upon four pi epsilon naught minus Q charge है Q upon R square. R कितना होगा बच्चों, यहाँ से यहाँ तक आर कितना होगा, आर ये, और जब बच्चों टू एल है तो यानी कि एल इतना रहा होगा और एल ये रहा होगा, है ना। तो कितनी यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस are यहाँ तक आ रही है, यहाँ तक आ रहे हैं बच्चों ये, और ये प्लस एल, तो कितना हो जाएगा आर प्लस एल का होल स्क्वायर। इतनी बात समझ में आ गई। ई पॉजिटिव कैसे निकाला बच्चों, one upon four pi epsilon naught Q upon R square, तो माइनस से निकाल रहे हैं ना, तो माइनस का आर ये डिस्टेंस और एल ये डिस्टेंस, तो आर प्लस ये एल है ना बच्चों, तो ये भी एल है, है ना, और ये भी यहाँ से यहाँ तक एल है, क्योंकि टू एल है तो एल ये और एल ये, इसलिए हमने टू एल रखी थी डिस्टेंस। तो one upon four pi epsilon naught Q upon R plus L का होल स्क्वायर। अब मुझे निकालनी है electric field intensity at positive point, तो मैं निकालूंगी पॉजिटिव पर, तो पॉजिटिव पर कितनी होगी, one upon four pi epsilon naught Q upon, अब देखना बच्चों ये एल है यहाँ तक, ये पूरा आर है, तो आर में से टोटल में से ये वाला एल माइनस कर दूँ तो यहाँ तक आ जाएगी डिस्टेंस, है ना, तो आर माइनस एल का होल स्क्वायर।
इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन सेकंड। पहले तो मैंने इस वाले पॉइंट पे और इस पॉइंट पे क्या निकाल दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल दिया। अब हम इसकी डायरेक्शन देखेंगे, नेट कैसे निकलेगा। इसका ध्यान रखना बच्चों, ये यहाँ से यहाँ से यहाँ तक आर है, ध्यान से, ठीक है। तो अगर इस वाले पॉइंट में निकालेंगे तो आर प्लस एल जोड़ दिया, इस वाले पे निकाल लेंगे तो ये टोटल are था इतना है, आर इतना, तो इसमें से ये वाला माइनस कर दिया तो आर माइनस एल का होल स्क्वायर ये वाला बन गया। ई नेट निकालेंगे बच्चों, ये पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है हमारा, ठीक है। इस नेगेटिव की वजह से, इस नेगेटिव की वजह से तो ये क्या करेगा, इस साइड जाएगा, डायरेक्शन क्या होगी इसकी, इस साइड होगी, यानी कि ई नेगेटिव की वजह से इस डायरेक्शन में होगा। ई पॉजिटिव की वजह से इस पॉजिटिव तो क्या करेगा, रिपल्शन करेगा, क्योंकि पॉजिटिव टेस्ट चार्ज होता है, पॉजिटिव होता है, तो ये रिपल करेगा, तो ये क्या हो गया यहाँ पे बच्चों, ई प्लस। तो ये हमारी एक डायरेक्शन इधर चली गई, तो एक डायरेक्शन हमारी इधर चली गई। तो ई नेट कैसे निकलेगा हमारा, माइनस करके निकलेगा, है ना बच्चों। ई नेट कैसे निकालेंगे हम, माइनस करके। माइनस कैसे करेंगे बच्चों, जो बड़ा होगा उसमें से माइनस करेंगे। अब देखना है पॉजिटिव वाला बड़ा है या नेगेटिव वाला बड़ा है, क्योंकि इस दोनों की ये इस डायरेक्शन में ये डायरेक्शन, तो ई नेट निकालना है हमें, तो हम कैसे निकाल लेंगे, इन दोनों को माइनस करके निकाल देंगे, ई नेट निकलेगा हमारा। तो ई नेट कैसे निकलेगा, माइनस करके। अब देख लो बच्चों, इन दोनों में से बड़ा कौन सा है, ई पॉजिटिव में से माइनस होगा या ई माइनस में से, कौन दोनों में से माइनस होगा। देखो बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ये कितना है, आर माइनस एल का होल स्क्वायर, यानी ये छोटा है और ये बड़ा है, है ना। तो ये कितना है, ये हमारा छोटा हो गया और ये कितना हो गया हमारा बड़ा हो गया। तो हम क्या करेंगे इसमें, आर माइनस एल का होल स्क्वायर और ये हो गया हमारा आर प्लस एल का होल स्क्वायर। इसमें से इसे माइनस कर देंगे, one upon four pi epsilon naught. अभी पहले मैं आपको बता देती हूँ, आर माइनस एल का होल स्क्वायर है ये, तो ये क्या हो गया छोटा, तो यानी कि ई पॉजिटिव क्या होगा हमारा बड़ा, और ये बड़ा है तो ये क्या हो जाएगा छोटा। ये बात समझ में आ गई, यानी कि ई पॉजिटिव में से आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा ई नेगेटिव, है ना। तो कैसे किया बच्चों हमने ये, हम देखेंगे ये छोटा है क्योंकि आर में से माइनस हुआ, आर में से माइनस हुआ यानी ये बड़ा हो गया, और इसमें प्लस कर रही है बड़ा टर्म हो गई, अगर नीचे इन्वर्सली में ये बड़ा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, अपने आप छोटा हो जाएगा। बच्चों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, एक बार और समझ लो, अगर ये छोटा है तो ये क्या हो गया बड़ा, तो हम इसमें से इसे माइनस करेंगे, ठीक है। ये नेट समझ में आ गया, ई नेट कैसे निकाला मैंने। अब देख लेते हैं, माइनस कर देते हैं, one upon four pi epsilon naught Q upon R minus L का होल स्क्वायर, ठीक है, minus one upon four pi epsilon naught Q upon R plus L का होल स्क्वायर, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। तो one upon four pi epsilon naught Q बाहर ले लिया मैंने, अंदर बच गया one upon R minus L का whole square minus one upon R plus L का होल स्क्वायर, ठीक है बच्चों, इतनी बात समझ में आ गई। अब हम करेंगे Q upon four pi epsilon naught इन दोनों का एलसीएम, तो ये ऊपर चला जाएगा आर प्लस एल का होल स्क्वायर बच्चों, है ना, और ये इधर चला जाएगा आर माइनस एल का होल स्क्वायर, और ये यहाँ पर R square minus L square का होल स्क्वायर बच जाएगा, ठीक है बच्चों। Q upon four pi epsilon naught, जब हम इसको खोल लेंगे आ A square plus B square plus two A B, माइनस आर स्क्वायर, ठीक है, ये माइनस में हो जाएगा, ये भी माइनस में, और ये हो जाएगा प्लस टू आर एल। इसको खोलना बच्चों, ए प्लस बी का whole square, A square B square plus two A B, ये भी A square plus B square plus two A B, ये माइनस से इंटरचेंज हो गया, ठीक है, R square minus L square का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, ये आर से आर गया, एल से एल गया, ठीक है, तो कितना बच गया, Q upon four pi epsilon naught और टू आर एल, ये इतना हो जाएगा four R L upon R square minus L square का होल स्क्वायर। बच्चों मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ क्या, टू इंटू टू, फोर को क्या लिख सकती हूँ, two into two, two Q L और R as it is, Q L R as it is upon R square minus L square का होल स्क्वायर। तो बच्चों क्या बन जाएगा मेरा, कितना आया है हमारा, तो हम देख लेते हैं इसको कितना आया बच्चों हमारा ये, तो हम इसको लिख लेते हैं, आया था Q upon four pi epsilon naught four R L upon R square minus L square का होल स्क्वायर। तो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ बच्चों, Q upon four pi epsilon naught, इसको मैं लिख सकती हूँ टू को two into two R L upon four pi epsilon, uh, R square minus L square का होल स्क्वायर। तो ये टू क्यू एल एक साथ लिख लूँ, two Q L into two R upon four pi epsilon naught R square minus L square का whole square. Two Q L क्या बन जाएगा बच्चों, टू मतलब पी, ये डाइपोल मोमेंट बन गया, टू क्यू एल यानी पी, यानी हो जाएगा two P R one upon four pi epsilon naught two P R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। इतनी बात समझ में आ गई बच्चों, two P R upon one upon four pi epsilon naught two P R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। बच्चों इसमें एक कंडीशन बनती है, अगर एल हमारा क्या है, बहुत मतलब बहुत छोटा डाइपोल मोमेंट है, तो यानी आर बहुत बड़ा है टू एल से, है ना, अगर आर बहुत बड़ा है यानी कि डाइपोल क्या है हमारा बहुत ही छोटा है, यानी कि आर बहुत बड़ा है टू एल से, तो जो हमारा डाइपोल है वो क्या है बच्चों, बहुत छोटा है। तो हम क्या कर सकते हैं, एल को नेग्लिजिबल मान लेंगे, two P R upon one upon four pi epsilon naught, R आज एल कितना हो जाएगा जब ये बहुत छोटा है तो जीरो मान लेंगे, तो are to to जा फोर, यानी फोर ये इससे कट जाएगा। तो अगर हमारे पास डाइपोल बहुत छोटा है तो बच्चों, तो हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे two P upon R cube, one upon four pi epsilon naught two P upon R cube. एक बार और बच्चों मैं आपको इसको रिपीट करके बता देती हूँ। electric dipole क्या है हमारा, two equal and opposite charges जब हम प्लेस कर लेते हैं डिस्टेंस पर टू एल पर। Electric dipole मोमेंट क्या है हमारा, P equals to Q into two L, इसकी यूनिट ये है, minus Q to plus Q इसकी डायरेक्शन है। उसके अलावा हम electric field intensity निकाल रहे थे at the axis of dipole, dipole की एक्सिस पर हम electric field intensity को निकाल रहे थे। तो हमने ई पॉइंट ई माइनस पे कैसा निकाला, यहाँ पर one upon four pi epsilon naught Q upon R plus L, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आर पोजिशन है, हमें यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक निकाल ली थी और यहाँ तक आर है और ये कितनी है एल, तो आर प्लस एल का होल स्क्वायर। ई पॉजिटिव पर निकालनी है तो क्यू अपॉन आर माइनस, इसे माइनस कर देंगे यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, तो आर माइनस एल का होल स्क्वायर।
ई नेट कैसे निकाला हमने, जो बड़ा था बड़े में से माइनस कर दिया। ई कैसे निकाला था, क्योंकि पॉजिटिव टेस्ट चार्ज रखा था तो ई पॉजिटिव की रिपल्शन करेगा, ई नेगेटिव क्या करेगा, अट्रैक्शन करेगा। तो हम कैसे निकाल लेंगे ई नेट, दोनों को माइनस करके ई नेट निकाल देंगे हम। तो कैसे निकाला हमने, ई प्लस में से ई माइनस माइनस करा, क्यों करा, क्योंकि ये छोटा है, यानी ये बड़े वाले में से छोटे वाला माइनस करा। तो ये क्या है हमारे पास बड़ा है, क्योंकि ये छोटा है और ये क्या हो गया हमारा बड़ा, और ये बड़ा था ये तो क्या होगा छोटा। तो इन दोनों को हमने जब माइनस किया बच्चों, ये आपने क्या लगाया अपना, सिर्फ कैलकुलेशन लगानी है, Q upon four pi epsilon naught क्या लिया हमने, कॉमन ले लिया। अपने तरीके से तुम अपनी कैलकुलेशन लगाना और इसको सॉल्व करना। ये हम फिफ्थ सिक्स क्लास में करते हैं जो कैलकुलेशन वो है। तो हमारा आ गया था कितना, Q upon four pi epsilon naught four R L upon R square minus L square का होल स्क्वायर, ये आ गया था। फिर मैंने इसमें से क्या किया बच्चों, ये आने के बाद टू क्यू एल अलग ले लिया और इसको पी लिख दिया, तो इसका फॉर्मूला आ गया one upon four pi epsilon naught two P R upon R square minus L square का होल स्क्वायर, ठीक है। अगर आर बहुत ही बड़ा होगा, मतलब आर के डिस्टेंस हमने बहुत बड़ी ले ली और डाइपोल बहुत छोटा ले लिया, तो हमारा क्या होगा, एल को हम जीरो मान लेंगे, तो हमारा फॉर्मूला आएगा one upon four pi epsilon naught two P upon R cube. तो बच्चों ये आपका हो गया है electric field intensity at the axis of dipole. अगर बच्चों कोई भी डाउट होगा आप मुझसे पूछ सकते हैं, फ़ोन करके पूछ लेना आप बच्चों, कोई किसी भी टर्म में कहीं पर समझ में ना आ रहा हो तो आप फ़ोन करके मुझसे पूछ लेना। और इसको कोशिश करना कि समझ में आ जाए, है ना, एक दो बार देखना वीडियो को, नहीं भी आएगा मैं दोबारा वीडियो बना के आपके पास सेंड कर दूँगी। ओके, thank you बच्चों।